हलो आज मैं आपको एंग्जाइटी के बारें बताने वाला हूँ एंग्जाइटी मतलब चिंता फिकर ऐसा बोले जाता है कि 21 सथी है 21 सेंचुरी तो इसमें सबसे जाना प्राप्लेम जो लोगों को वो है वो है चिंता का कि टेंशन एंग्जाइटी ही हूँ जो है न चिता मरे हुए आद्मी को जलाती है और चिंता जो है वह संद्धी आ आत्मी को जलाती है जिंदा आत्मी जल जय जाएंगा आज ऐसा है कि छोटी-छोटी बातों के ऊपर गट्टी को चिंता आ रही है। छोटी-छोटी बात है। ऐसा बच्चा है तो उसको चिंता है कि पढ़ाई कैसे करें। तो उनके माबाब को चिंता रही है कि अपना बच्चा पढ़ाई करेंगा। फिर बच्चा को चिंता है कि मेडिकल में जाना एंगिनिरिंग में जाना और कोई कोर्स लेना। उसकी चिंता उसको लगे रहती है। तो बच्चे बड़े हो गए तो बच्चे को कोई नशा करेंगा क्या। कोई गलत संगत में है क्या। कोई लड़की ज्यादा फैशन कर रहे है क्या। यहां कई WhatsApp पे Facebook के ऊपर ज्यादा काम कर रहे हैं। वो चिंता पालग लोगों को रहती है। फिर पालगों को शादी की चिंता रहती है। पैसी की चिंता रहती है लोगों को। फिर पैसा ता ऐसा है कि कितना भी कमाया तो भी कम लगता है। पैसे की चिंता है, कोई बीमारी हो जाएंगे उसकी चिंता है, प्रमोशन मिलेंगा नहीं मिलेंगा उसकी चिंता है, बॉस क्या बोलेंगा, ट्रांसफर मिलेंगी नहीं मिलेंगी, ट्रांसफर होंगी की नहीं होंगी, हमको ट्रांसफर होना नहीं है, हो जाएंगी तो क्या हो तोछ मेरे छोपपट होगा. कल मेरे छोपट मेरे छोपट मेरे छोपट मैरे अशर के माएथ ना पड़या, और मुद्फे बैठना पड़ तो डिवाल मेर में कोई पिट दिया तो क्या होगा? दे में मेरे बहुत लौस हो रहा है, तंब ही क्या करना ची ए? करजा बहुत है, करजा फिटने का है, बैज देने का है, तो बच्चों की पढ़ाई है, खुद की पढ़ाई है, या पती-पत्नी में कोई संघर्ष हो रहा है, या मापिता जी का कोई संघर्ष है, उनके साथ में नहीं पट रही है, सासल से के साथ में नहीं पट रही है, तो मेरे वरकशाप्स में बोलते रहता हूं, जो में हिपनाडिसम के वरकशाप लेता हूं, उसमें बोलते रहता हूं कि इतने लोगों को टेंशन नहीं चाहिए, तरसल आप ऊपर करते हैं, किसको टेंशन नहीं चाहिए, मैं बोलूगा, या टेंशन आपको नहीं चाहिए, तो आ प्राब्लेम का सामना उसको करना ही पड़ेगा और चिंदा आ रहे हैं तेंशन आ रहा है कुछ ना कुछ ब्रेकडाउन हो रहा है यह अची ख़बर है इसका मतलब कुछ ना कुछ चालू है को चिंदा होना है तो कुछ मत करो जो आपको चिंदा नहीं जाए तो घर में जाके बैटो सो जाओ और तभी चिंदा हो जाएंगी कुछ ना कुछ कि मेरे को चिंदा आएगी नहीं क्योंकि अभी एक आदमी था वो रिटार हो गया अभी कुछ प्राब्लेम ही नहीं है पेंशन मिल रही है 17-18 रुपे महने की और घर में बैटा हुआ है मैं आपको चिंदा त तो चिंदा तो आएंगी तो रोज मरा की सु जिंदगी है इसमें चिंदा आने वाले है उसमें प्राब्लेम्स आने वाले है खन करना के दो और चिंदा सांबना करना हो महत वगा है क्योंकि वो चिंदा आएंगी, प्राब्लेम्स आएंगे, हम इदी उसका टेंशन लेंगे, तो होंगा क्या, मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, मुझे डाइपेटीस होंगा, शक्कर की बीमारी होंगी, मुझे अस्त्मा आजाएंगा, मुझे खुचली आजाएगी, मेरा पे इतने सारे प्राब्लेम हैं चिंदा की वज़े से, तो भी इसका हल क्या है, करना क्या है, तो हम यह बताते हैं कि आप कोई तो भी बड़ा काम ऐसा करो, कि जो काम के लिए आप अपनी जिंदगी देने को तैयार है, ऐसा काम आपके धंदे में करो, बिजनेस में करो, या ऐसा काम कोई तो भी ऐसा बड़ा खड़ा करो, वो सोशल वर्क हो सकता है, या कोई ट्रस्क की स्तापना करो, या आपके बिजनेस में ऐसा कुछ तो भी बड़ा काम करो, कि वो लोगों के लिए होंगा, ऐसे कुछ तो भी बड़ा काम करो, कि जिसमें आपको तकलीब नह होंगे आप , लोगों के लिए काम करो समाज के लिए काम करो लोगों के लिए काम करो तो जो आप बड़ा कुछ तभी हमारे से बड़ा, मेरे से बड़ा, मेरे मेरी जो कपैसिट इक्षमता है, उससे काफी बड़ा काम ही जिए मैं करना चालू करता हूँ, तो naturally मेरी छोड़ी जोड़ी काम है, छोड़ी जोड़ी प्राब्लेम जो है, वह आप यब निकल इसके अलावा मैं रोज बोलता हूँ कि जिसको जिसको चिन्ता सताती है, उसको रोज उसने स्वसन मोहन करना चाहिए, हिपनोडिजम करना चाहिए, सेल्फ हिपनोसिस करना चाहिए, सेल्फ हिपनोसिस करना चाहिए, सेल्फ हिपनोसिस में होता क्या है, कि आप खुद चेर बैण। इज़ी चेरे पेख़े। रिलाक्स बैठ ओर पहले शवासन की पूजिशन आप लेते हो इजब शवासन कर लेते हो. मतलब शव जैसा असन, डेट बॉड़ी जैसा असन वो शवासन तो हैं आपने ने से पुरे हाथ, बदन, और पूरा बोड़ी में रिलाक्स कर रहा हूं, और completely बोड़ी रिलाक्स करने की सूचना अपने आपको देना, और फिर आखों के सामने, कलपना कितने निर्मान करना, तैयर करना, कलपना कोंसी करना, कलपना ये करना है कि जहां-जहां मुझे तकलिव आती है, जहां-जहां मुझे चिंदा आती है, वो जो है situation, वो situation मैंने मेरे सामने लाना, कलपना में, और वो प्रसंग मैंने सामने लाया, मेरे कलपना में सामने लाया, और वो situation में, वो घटना में, मैं शान्ती से, रिलाक्स होके, दिमाग शान्त रखे, उसका सामना कर रहा हूं actually कर रहा हुआ इसा picture अपने आपका देखना imagination में वो picture देखना कि मैं उसका सामना कर रहा हूँ और सामना करके एकदम relaxed बाता और रहें में relaxed होकर उसका सामना करके बहुती अच्छा feel हो रहा है मुझे बहुती अच्छा लग रहा है और सब थीक तो हुआ सामना करने का पिक्चर देखते हो, सबेरे दोपेरे शाम को, कम से कम दो बार दभी, सुबा और रात को, आप करते हो, तो काफी हद तक आपकी anxiety की समस्या जो है, तो आपकी दूर हो सकती है, तो आपने वो जो घटना है, उसकी कलपना करके, उसका सामना हम कर रहे है, या उसको मैं face कर रहा हूं, जो व्यक्ति के साथ में आपकी बात्चित हो रही है, या वहां टेंशन आ रहा है, तो व्यक्ति के साथ में बात्चित कर रहा हूं, कोई और अधिकारी है, उसके सामने अपने को टेंशन आ रहा है, तो उसके साथ में मैं काम कर रहा हूं, बात्चित कर र है ऐसे बार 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 जब आप subconscious mind को hammering करेंगे definitely निश्चित रूप से मैं आपको बताता हूँ कि आपको उसमें फायदा होगा तो यह आप definitely करो और आप चिंता मुक्त जीवन जी सकते हैं चिंता मुक्त आप जीवन जीएंगे तो काफी सारी बीमारियां जो है बदन की उससे भी आप पूरी तर अच्छे हो जाएंगे तो वो कीजेगा यह जो यूट्यूब पे शेर करो आप यह आप देख रहे हो वीडियो यह शेर करो लोगों बताओ यह और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मेरे से काफी सारी वीडियो आपको देखेंगे और सो थैंक्यू बेरी मुच्छ